Hello friends, recipes of Komal में आप लोगों का मैं स्वागत करती हूँ। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ बिल्कुल बिहारी अंदाज में mutton curry. एक बार इस तरीके से आपने बना लिया mutton curry तो आप बार बार इसी तरीके से बनाएंगे और इसका स्वाद तो आप भूल ही नहीं पाएंगे। तो रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें और एक Subscribe मेरे चैनल को आप लोग ज़रूर कर दें। तो चलिए आज का वीडियो मैं शुरू करती हूँ। तो ये हमने लिया है करीबन 700 ग्राम के करीब मटन। तो इसको मैंने अच्छे से धो लिया था और इसके सारे पीसेस को भी मैंने कट कर लिया है। तो अगर जो आपको बड़े बड़े पीसेस हो तो आप इसे कट कर सकते हैं। अगर आपको समझ में ना आए तो मुझे कमेंट में बताएं ताकि मैं इसकी एक और वीडियो लेके आऊं और आपको अच्छे से काटना और धोना आपको बता सकूं। तो चलिए इसे रखते हैं साइड में और मसाले की तरफ चलते हैं। तो एक हमने ले लिया है जार और इसमें अब हम डालेंगे प्याज। तो प्याज मैंने दो बड़े साइज़ का इस्तेमाल किया है। तो प्याज से ही अच्छे से ग्रेवी बनेगी, तो प्याज डालने में बिल्कुल भी कंजूसी ना करें। और दो से तीन इंच अदरक का टुकड़ा मैंने लिया है और इसमें डालेंगे पंद्रह से बीस लहसुन की कलियाँ। तो इसको मैंने छीला नहीं है क्योंकि ये नई वाली जो लहसुन होती है ना, उसका मैंने इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो इसे छील कर भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए मैंने सभी लहसुन को अच्छे से धोकर डाल दिया है। और अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच साबुत जीरा और काली मिर्च। तो इसको भी मैंने डाल दिया है और एक छोटा चम्मच के करीब ही मैंने इसमें डाला है धनिया। तो ये मैंने खड़े वाले धनिया का इस्तेमाल किया है। अगर जो ये आपके पास ना हो तो आप पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं, धनिया पाउडर। और अब इसमें हम डालेंगे चार से पाँच सूखी हुई लाल मिर्च और अब डालेंगे इसमें तीन से चार हरी वाली मिर्च। तो अगर जो इन दोनों में से कोई एक हो तो उसे ही आप क्वांटिटी डबल कर ले और उसे डाल दें। और इसमें अब हम डालेंगे थोड़ा सा पानी और चलिए इसे चलते अच्छे से ग्राइंड करने की तरफ। तो नीचे Subscribe का बटन दिया हुआ है, एक क्लिक ज़रूर कर दें मेरे चैनल को ताकि मैं इसी तरीके की वीडियो आप लोगों के लिए लेके आती रहूँ। तो ये लीजिए, ये हमारा मसाला अच्छे से ग्राइंड होके तो तैयार हो गया है। तो चलिए इसे रखते हैं अब हम साइड में और नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ चलते हैं। तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना आप लोग बिल्कुल भी ना भूलें। तो इधर हमने कढ़ाई को रखा है गर्म होने के लिए और अच्छे से कढ़ाई गर्म होने लगी है। तो इसमें अब हम डाल देंगे सरसों का तेल। तो जो बिहारी मटन होती है ना, तो उसे सरसों के तेल में ही बनाया जाता है। अगर जो आप सरसों के तेल में बनाना पसंद नहीं करते हो तो इसमें आप कुकिंग ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो करीबन मैंने चार बड़ा चम्मच के करीब लिया है और एक डाल दिया है तेज पत्ता और तीन से चार मैंने डाला है इसमें लौंग। तो खड़े गरम मसाले का इस्तेमाल ज़रूर करें, इससे टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। तो आधी इंच के करीब मैंने लिया है दालचीनी का टुकड़ा और इसमें डालेंगे अब हरी इलायची, तो चार मैंने डाला है इसमें। और अब डाल देंगे एक बड़े साइज़ का प्याज जिसको मैंने बिल्कुल स्लाइस तरीके से कट किया है। तो मैंने टोटल तीन प्याज का इस्तेमाल किया है। दो को अच्छे से मैंने पहले ही ग्राइंड कर लिया था और एक को मैंने इस तरीके से कट करके डाल दिया है। तो प्याज का कलर धीरे धीरे चेंज हो गया है। तो प्याज को मैं ज़्यादा नहीं भूनना, बस एक से दो मिनट। और इसमें अब हम डाल देंगे मटन जो हमने पहले से ही धोकर कट करके रखा था।
तो रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें और जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास मेरे वीडियो को शेयर करें। तो चलिए मटन को अच्छे से भून लेते हैं, पर ध्यान रखें मटन को हमें एक से दो मिनट के लिए ही भूनना है। मटन को ज़्यादा देर ना भूनें, इससे मटन का जो सॉफ्टनेस है वो चला जाता है और इसमें हार्डनेस आ जाता है, तो इसीलिए वो ज़्यादा हार्ड हो जाती है। तो इसीलिए मटन को एक से दो मिनट के लिए भूनें और भूनने के बाद इसमें मसाला डाल दें। तो मसाला डालने के बाद आप इसे बिल्कुल अच्छे से भून सकते हैं, पर जब प्याज के साथ भून रहे हैं तो आप इसे एक से दो मिनट ही भूनें। तो देखिए एक से दो मिनट हुआ, मैंने इसमें मसाला डाल दिया है और इसमें अब हम डाल देंगे थोड़ा सा पानी। तो मेरे जार में थोड़ा सा मसाला लगा हुआ था तो इसमें मैंने डाल के इसमें पानी डाल दिया है और इसे अच्छे से कर लेंगे मिक्स। तो मिक्स करने से पहले इसमें मैं डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच के करीब काश्मीरी लाल मिर्च, इससे बहुत ही अच्छा कलर आता है। तो मैंने तीखी वाली इसमें नहीं डाला क्योंकि मैंने पहले इसमें डाल चुकी थी। तो इसमें डाल दिया मैंने स्वाद अनुसार नमक और आधा छोटा चम्मच के करीब इसमें मैंने डाल दिया है हल्दी पाउडर, क्योंकि मैंने बाकी के मसाले को तो अच्छे से ग्राइंड करके पहले ही डाल दिया था। और इन सभी को अच्छे से अब हम कर लेंगे मिक्स। तो चलिए इसे कर लेते हैं अच्छे से मिक्स। तो आज इसे हम बनाएंगे कुकर में। तो अभी मैं इसे कढ़ाई में इसे अच्छे से भून लूँगी, उसके बाद इसे डालूँगी कुकर में। तो मेरा जो कुकर है वो थोड़ा सा छोटा है, इसीलिए दिखाने में आप लोगों को दिक्कत होती, इसीलिए मैं इसे कढ़ाई में भून रही हूँ। तो ढक्कन ढककर मैंने इसे पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे अच्छे से भूनने दिया है। और ये देखिए सभी तरफ से कितने अच्छे से ऑयल निकलने लगा है। तो इसे एक से दो बार अच्छे से फिर से मिला लेंगे और इसका कलर देख रहे हैं कि आप कितना अच्छा आ गया है। तो नीचे Subscribe का बटन दिया हुआ है, एक Subscribe जरूर कर दें मेरे चैनल को। तो ये लीजिए मटन बिल्कुल अच्छे से भून कर तैयार हो गया है। तो जो प्रोसेस मैं कढ़ाई में कर रही हूँ, अगर जो आपका कुकर थोड़ा सा बड़ा हो तो आप उसी में कर सकते हैं, पर जो मेरा कुकर का मुँह था वो थोड़ा सा छोटा था और आप लोगों को दिक्कत ना हो इसीलिए मैंने इसे कढ़ाई में भुना है, वरना मैं इसे कुकर में ही भून कर अच्छे से उसी में बना सकती थी। तो ये लीजिए बिल्कुल अच्छे से ये भून कर तैयार हो गया है। तो चलिए अब इसे शिफ्ट करते हैं कुकर में। तो ये लीजिए ये हमारा आ गया छोटा सा कुकर। तो मेरा थोड़ा सा छोटा था कुकर, तो इसमें अब हम डाल देंगे सभी मटन को जो हमने पहले से भून कर रखा था। तो इसे डालने के बाद इसमें अब हम डालेंगे पानी। तो चलिए पहले मटन को डाल लेते हैं, उसके बाद मैं आपको बता दूंगी कि इसमें कितना पानी डालना है। तो रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा बस पानी डाला था और डालकर ऐड कर दिया है, पर अभी मैं पानी इसमें अच्छे से नहीं डाली हूँ। तो इसमें पहले हम डाल देंगे गरम मसाला, आधा छोटा चम्मच के करीब मैंने इस्तेमाल किया है और एक बड़े ग्लास से मैंने आधा ग्लास के करीब पानी डाला है। तो ये देखिए Friends, तो मैंने कढ़ाई में थोड़ा सा पानी डालकर ऐड किया था और अभी ऐड किया तो टोटल मैंने एक बड़े ग्लास से मैंने आधा ग्लास के करीब पानी डाला है, जिससे देखिए मटन भी बिल्कुल अंदर अच्छे से जा चुकी है और ढक्कन लगाकर अब हमें तीन सीटी लगा लेनी है। तो सबका कुकर का अपना अंदाज होता है, अगर जो आपका तीन सीटी में ना पके तो एक सीटी आप ज़रूर और लगा लें। तो ये देखिए एक सीटी आ चुकी है, तो और दो सीटी हमें लगानी है। और फ्लेम को बिल्कुल मीडियम पे रखें, हाई फ्लेम पे इसे बिल्कुल भी कुक ना करें, वरना ये बस सीटी लगेगी, मटन अच्छे से पक नहीं पाएगी। तो मीडियम फ्लेम पे मैंने इसे तीन सीटी लगाया है और इसको आपको एक बार चेक करके भी दिखा दूंगी कि कितने अच्छे से ये पका है। तो ये लीजिए तीन सीटी लगकर तैयार हो गई है। तो चलिए कुकर को होने देते हैं ठंडा और उसके बाद आपको दिखा देते हैं। तो इधर कुकर हमारा अच्छे से ठंडा हो गया है और सीटी भी देखिए बिल्कुल अच्छे से निकल चुकी है। तो चलिए आप इसे खोल लेते हैं और ये लीजिए ये हमारा मटन बनकर बिल्कुल अच्छे से तैयार हो गया है। तो लग रही है ना टेस्टी, तो बिल्कुल बिहारी अंदाज में मैं आज लेकर आई हूँ। एक बार बनाएंगे ना तो बार बार इसी तरीके से बनाना पसंद करेंगे। रेस्टोरेंट ढाबा सब फेल है इसके आगे। तो लग रही है ना काफ़ी टेस्टी। तो चावल रोटी किसी के भी साथ खाएं ये काफ़ी टेस्टी लगती है। और एक बार मेरे तरीके से बनाएंगे तो बच्चे से बड़ों को काफ़ी पसंद आएगी और बहुत इजी तरीके से खा भी पाएंगे। तो इस तरीके से मैंने सर्व कर लिया है। तो एक बार मैं आपको इसे चेक करके भी दिखा दूंगी, वरना आपको लगेगी कि कितने अच्छे से सीजा है, ये कोमल ने तो बताया ही नहीं। तो ये लीजिए मैं आपको एक बार इसे तोड़कर दिखा देती हूँ। तो ये देखिए कितने अच्छे से ये पककर तैयार हो गई है, बिल्कुल जिस तरीके से चिकन पकती है ना बस उसी तरीके से। तो रेसिपी अच्छी लगे तो एक Subscribe ज़रूर कर दे और जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास मेरे वीडियो को शेयर करें। तो ये देखिए बच्चों को भी देंगे तो काफ़ी इजी तरीके से ये खा पाएंगे और बड़े तो बहुत चाव से ही खाएंगे। तो रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट में बताएं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए Friends बाय बाय।